जय हिंद। Pak Media की नई नई लेटेस्ट वीडियोज़ देखने के लिए कृपया Dk Yadav news को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाएं। वीडियो पसंद आने पर वीडियोज़ को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।
Army chief general Qamar Javed Bajwa सरकारी दौरे पर बरतानिया पहुंच गए हैं। वो रॉयल मिलिट्री एकेडमी सैंडहर्स्ट में पासिंग आउट परेड में मेहमान खसूसी की हैसियत से शिरकत करेंगे और इस दौरे के दौरान बरतानिया की फौजी क़यादत से भी मुलाकातें करेंगे। रवानगी से पहले आर्मी चीफ ने इराक की बहरिया के कमांडर ने मुलाकात की। I S.
अब आर्मी चीफ का त्यारा कल पाकिस्तान से उड़ा। अब पहले ये होता था, किसी को पता चलता था कि आर्मी चीफ किधर जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं।
जवाब आता है। अभी जो शख्सियात लंदन में मौजूद हैं उनमें से सिर्फ एक जो शख्सियत है ऑफिशियली उनके बारे में बताया गया कि वो ऑफिशियल टूर पे हैं, वो हैं जनरल कमर जावेद बाजवा।
जनरल आसिफ गफूर के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये एक इंतहाई हसास नौइयत की खबर है। इस खबर का ताल्लुक बराह रास्त army chief general Qamar Javed Bajwa.
Establishment की बात की जाए और आजकल ये आज ये खबर भी बड़ी चल रही है कि जो आर्मी चीफ है बाजवा साहब वो लंदन गए हैं और उनके साथ आईएसआई के डीजी आईएसआई भी हैं। और
अब यहाँ पर बहुत सारे लोग गए हैं वहाँ पर और तरीका वारदात बड़ा ज़बरदस्त है। मसलन rana sanaullah साहब के बारे में ये इतला है कि वो सऊदी अरब के पाँच दिन के दौरे पे गए, यानी पाकिस्तान से वो सऊदी अरब गए हैं। सऊदी अरब से आगे कौन सी फ़्लाइट से जाना है, नहीं जाना, क्या करना है, किसी को कुछ पता नहीं। ज़ाहिर है सऊदी अरब पहुंचने के दो घंटे के बाद वो पतली गली से निकल के एयरपोर्ट में फिर घुस के और दूसरी फ़्लाइट में अगर लंदन पहुंच जाएं, किसी को क्या पता। मौलाना फ़ज़लुर रहमान जो हैं वो टर्की के दौरे पर हैं बज़ाहिर, और टर्की से लंदन को ज़्यादा दूर नहीं है, और जो आइटनरी है वो सिर्फ टर्की तक की है, उसके बाद कहाँ उन्होंने जाना है ये कुछ पता नहीं है। अहसन इकबाल साहब भी टर्की के दौरे पे हैं बज़ाहिर, और बज़ाहिर नहीं बल्कि हकीकत में वहाँ पर तो गए वो। अब उसके बाद वो जैसे मैंने पहले कहा कि इधर साथ वाले दरवाजे से निकलें, अगला गेट आए और उसके बाद फिर वहाँ पर लोग हों और अगला जो है वो टारमेक हो, उसमें जहाज़ पे वो टर्मिनल पे बैठें और निकल जाएं, हू नोज़ that. और भी कई लोग, कई शख्सियात। हमज़ा शहबाज ऑलरेडी आपको पता है, वो कहते हैं मैं निजी दौरे पे आया हूँ, और उन्होंने कहा कि मैं लंदन में बैठकर पाकिस्तानी अदालतों में अपने आप को अपना दिफा करूँगा और मैं इधर लंदन बैठकर ये बात इंश्योर करूँगा कि इमरान खान जो हैं वो पाकिस्तान से फ़रार ना हो सकें। एक बेहुदा गुफ्तगू एक यानी बेतुकी गुफ्तगू और झूठ का एक कारोबार। लेकिन जो वहाँ पर हो रहा है वो ये है कि अब ये तय किया जा रहा है कि सितंबर में क्या होगा। आज इमरान खान साहब ने अपने इंटरव्यू में इस बात का इंदिया दिया कि हमें पता है वो क्या करने जा रहे हैं। जो नून लीग के जो लोग हैं, जावेद लतीफ़ साहब पहले ही मौजूद हैं, आपको पता है, जो बेसिकली जो असल काबीना है नवाज़ शरीफ की, जिनसे वो बात करते हैं, वो उन उनमें से बहुत सारे लोगों को उन्होंने वहाँ पर बुलाया हुआ है और उनके साथ मीटिंग्स चल रही हैं। बीच में ये खबर आ गई कि जनरल कमर जावेद बाजवा का भी एक ऑफिशियल दौरा है और ये strictly it is confined to the official engagements और इसमें वो कहते हैं कि कोई किसी तरह की भी कोई एक्टिविटी नहीं है। यहाँ पर नून लीगी ये कह रहे हैं कि जनाब फैसला हो रहा है कि मियाँ साहब को वापस लाया जाए।
और कहा यह जा रहा है, वैसे तो खैर वो अपने किसी और ऑफिशियल काम से गए, लेकिन कहा यह जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब से मिलने गए हैं ताकि एक्सटेंशन ली जा सके।
देखें, इस ये स्पेकुलेशंस हैं मेरी, इसके बारे में काफी डिटेल, मैं जब पाकिस्तान में था काफी डिटेल मेरी बातें होती रही, खासकर जो हाई ऑफिशियल से। उसमें मुझे नहीं ख्याल, हो सकता है नवाज शरीफ साहब से करंट सिचुएशन के बारे में उनकी बात हो रही हो, लेकिन मैं नहीं समझता कि अब बाजवा साहब एक्सटेंशन मजीद लेंगे। This is what my speculation. देखें, मैं मेरी मीटिंग्स जब मैं था तो मेरे दोस्त अहबाब जो है वो हर इंस्टीट्यूशन में है, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड अपना ऐसा है, मेरी फैमिली का बैकग्राउंड ऐसा है, मेरी family is in politics since long time और और हर कैबिनेट और हर एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा रही मेरी फैमिली। तो मुझे मैं समझता हूं कि इस वक्त कोई ऐसा अनटिल के कोई सर्कमस्टांसेस पाकिस्तान के लिए ऐसे हो जाए कि जिसमें कोई सूरत हाल बहुत ही खतरनाक हो जाए, जिसमें आर्मी चीफ जो समझते हो या आर्मी डिसाइड करे, उनके बोर्ड्स डिसाइड करें कि it is not feasible to have a change. लेकिन मेरा ख्याल है कि इस वक्त uh, हमारी establishment is not interested in another extension. उनके अंदर जो uh, अंदर मैं देखें, ये जो रिसेंट तबादले हुए हैं ये मेरिट पे हुए तबादले सारे, every all of the stakeholders they were on the on board. और जो बाहर हमारे uh, लोगों ने जिस तरह तबसरे इस पे किए हैं, जो रिसेंट रीशफलिंग हुई है उसमें तबसरे सिर्फ ऐसे लोगों के अपने थे, अपने अंदाजे क्या थे, लेकिन it was based on merit मेरा नहीं। लेकिन हो सकता है नवाज शरीफ साहब से करंट पॉलिटिकल सिचुएशन पे हो, क्योंकि मेरी जो मुझे जो आ रही हैं आवाजें आ रही हैं कि नवाज शरीफ थोड़े से हालात मजीद गुजर जाए, ठीक हो जाए, तो Nawaz Sharif will come and take part in अपने सारा अगला जो इलेक्शन है, आइदर वो खुद इलेक्शन लड़े या ना लड़े, लेकिन नून लीग uh, सारी इकट्ठी होगी उनके नीचे और he will supervise the election by himself.
और उनका ये जो सारा सियासी मंज़रनामा दूसरा है I S P R ने जो शेड्यूल दिया है उसमें इसका कोई ज़िक्र नहीं है। और जो ज़राए हैं वो ये इस बात की बड़ी सख्ती से तरदीद करते हैं कि जनरल साहब वहाँ पर किसी की किसी तरह भी किसी पाकिस्तानी पॉलिटिशियन से मिलेंगे या किसी किस्म की भी सियासत में हिस्सा लेंगे। कतई तौर पे वो कहते हैं ये गलत है। और अगर ये सब लोग वहाँ पर मौजूद हैं किसी वजह से और जनरल साहब भी हैं वहाँ पर, तो ये को कोइंसाइड कर गई ये चीज़। वो वहाँ पर बरतानिया की दावत पर गए हैं, जिन तकरीबात में उन्होंने शिरकत करनी है उनका भी शेड्यूल है। कुछ ख़ानदानी ज़राए का ये कहना है कि एक आध कोई प्राइवेट फंक्शन भी उनकी फैमिली का है, लेकिन उनका किसी सियासत से ताल्लुक़ नहीं है। लंदन में उनकी मौजूदगी जो है वो बहुत सारी क्या सराइयों को जन्म दे रही है, ये उनका कहना है।
और इमरान खान साहब से है। Army chief general Qamar Javed Bajwa की जो मुद्दत मुलाजमत है ये 29 नवंबर 2022 को ख़त्म हो रही है और अगर जनरल बाजवा अपने इस एक्सटेंडेड टेन्योर के बाद एक्सटेंशन नहीं लेते तो फिर 30 नवंबर को नए आर्मी चीफ का तकर्रुर होगा। इसी तरह 30 नवंबर को नए chairman joint chief of staff की भी तकर्री होगी। और इसी पूरी सूरत हाल में अब जनरल आसिफ गफूर के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी इंतहाई हसास नौइयत की और ताज़ा तरीन खबर आई है और वो खबर यह है कि अगर army chief general Qamar Javed Bajwa जिस तरह से डीजी आईएसपीआर ने ऐलान किया था कि वो एक और एक्सटेंशन नहीं लेंगे, यानी 29 नवंबर 2022 को रिटायर हो जाएंगे, तो फिर पांच ताकतवर तरीन जो जनरल्स हैं उनकी एक सीनियरिटी लिस्ट मौजूद है। लेकिन यहां पर एक बहुत ही तहलका खेज किस्म का दावा किया गया है। इस्लामाबाद में जो इक्तदार की राहदारियां हैं वहां पर आप कह सकते हैं कि एक इंतहाई अहम नौइयत की इतला गर्दिश कर रही है। इस्लामाबाद के जो इक्तदार के ऐवान हैं वहां पर यह मामला डिस्कस किया जा रहा है और अब कहा यह जा रहा है कि army chief general Qamar Javed Bajwa जिनकी मुद्दत मुलाजमत वैसे तो 29 नवंबर 2022 को ख़त्म हो रही है, लेकिन उन्हें एक साल की एक्सटेंशन दी जा सकती है।
किसी को नहीं पता चलता था। हमने सोशल मीडिया के ऊपर देखा कि लोगों ने तैयारे के उड़ने से लेके जब तक वो लंदन के लूटन एयरपोर्ट पे लैंड नहीं कर गया, एक एक लम्हे की रिपोर्ट दी कि जी तैयारा आप इधर पहुंच गया है। इसलिए कि ऐसी ऐप्स बनी हुई हैं, डिजिटल ऐप्स, जिनके जरिए आप मुल्क मुल्क क्या दुनिया की हर फ्लाइट को फॉलो कर सकते हैं और बता सकते हैं कि फ्लाइट किधर जा रही है। हम उस दौर में रह रहे हैं, बताने का मकसद ये है। अच्छा, अब आर्मी चीफ लंदन आ रहे हैं तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि जनाब आर्मी चीफ की उनसे मुलाकात होगी। एक पता आपको एक सियासी माहौल बन रहा है और उसके हवाले से फिर लोग बातें करना भी शुरू हो जाते हैं, कोई सच्ची बातें करते हैं, कोई झूठी करते हैं, मफरूज़े उड़ाते हैं। लेकिन जो ऑफिशियल वर्जन है वो I S P R की जानिब से आया। आर्मी चीफ यहाँ पे बरतानिया के अंदर जो रॉयल मिलिट्री एकेडमी है बरतानिया में, उसमें पासिंग आउट परेड है, उसमें वो शिरकत करेंगे। उसके अलावा जो मिलिट्री क़यादत है बरतानवी फ़ौज की, उनसे उनकी मुलाकातें होंगी। सिक्योरिटी के हवाले से हमारे ख़ित्ते के जो इश्यूज़ हैं उनके ऊपर उनकी बातें होंगी, मुज़ाकरात होंगे और बातचीत होगी। इस वजह से आर्मी चीफ आए हैं, ये है ऑफिशियल वर्जन। अब अगर आर्मी चीफ की किसी और से मुलाकात होगी तो ये नहीं हो सकता कि वो खबर छुप के रहेगी। अभी तो वैसे ही लोग उड़ाई जा रहे हैं ना कि ये होगा वो होगा। अगर ऐसा कुछ होता है तो जो मैंने आपको बताया ना कि उनका जहाज़ उड़ा पाकिस्तान से तो दुनिया में लोगों ने बता दिया, तो ये नहीं हो सकता कि लंदन में या किसी और जगह पे उनकी मुलाकात हो तो ये किसी से हो तो वो चीज़ छुपी ही ना रहे, तो ये सबको पता है। तो कुछ लोग तो ज़रा थोड़ा जज्बात में आके ज़्यादा ही खबरें <laughs> उड़ाना शुरू कर देते हैं, लेकिन ऑफिशियल चीज़ ये है और ये कुछ दिन पहले से ये चीज़ें प्लान थी। मेरी पहले भी किसी से बात हुई तो मुझे बताया कि ये जो चीज़ें होती हैं काफ़ी अरसा पहले प्लान हो जाती हैं। जो रॉयल मिलिट्री एकेडमी के अंदर पासिंग आउट परेड है वो पहले से तय था कि आर्मी चीफ ने वहाँ पे आना है और उसमें शिरकत करनी है। ये ये तो नहीं होता ना कि एक रात को पहले ब्रिटिश आर्मी का चीफ बाजवा साहब को कॉल करेगा या मैसेज करेगा कि बाजवा साहब तुसी ज़रूर आना है सर, लड़के खुश होंगे सर आपने ज़रूर आना है। ऐसे नहीं होता, ये चीज़ें पहले प्लान हुई होती हैं। पर एनीवे इस वक्त मुल्क के अंदर अनफॉर्चुनेटली माहौल ऐसा बन गया है कि सच्ची झूठी खबरें जो हैं वो सारी चलती रहती हैं साथ साथ। तो ये तो आर्मी चीफ के विजिट के हवाले से होगी कि लंदन वो किस लिए आए हुए हैं।
पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा पावर बाजवा के पास है। बाजवा इस वक्त लंदन के दौरे पर है। Pakistani Media का कहना है कि बाजवा के बाद मौलाना और पाकिस्तान को होम मिनिस्टर rana sanaullah भी मुल्क से बाहर जा चुके हैं। ये सारे लंदन में इकट्ठे होने वाले हैं। कुछ लोगों का ये कहना है कि बाजवा नवाज शरीफ से मिलकर अपनी एक ड्यूटी की एक्सटेंशन लेने गया है। कुछ लोगों का कहना है कि शरीफ नवाज शरीफ से बाजवा की कोई मुलाकात नहीं होगी। बाजवा के बाद पाकिस्तान से चार पांच लीडर और मुल्क छोड़कर जा चुके हैं। जिस वक्त जिस वक्त की पाकिस्तान में टीटीपी अंदर आ चुकी है, टीटीपी अपना पूरा जोर पाकिस्तान में दिखा रही है, उस वक्त बाजवा का मुल्क छोड़ छोड़कर जाना Pakistani Media में हड़कंप मच चुका है। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।